इसक्रीन में दिख रहे हैं ये तस्वीरें एक तरफ राहूल गांधी और दूजी तरफ हेमंत बिस्वा सर्मा की है आपको बताते हैं कि राहूल गांधी भारत चोड़ो नियायात्रा के रूट के रूट को लेकर कॉंग्रेस पार्टी और असम सरकार के मुख्यों मंतरी हेमं इसके बाद राहूल गांधी समयत कई निताओं के उपर मुकतमा भी दायर के जा चुका है आपको बताते हैं इसके बाद दोनों एक दूसरे के उपर हामलावार हैं इसके साथ ही हमंता विस्वा सर्मान और राहूल गांधी का फ्लाइंग केस करता हुआ ये वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है इसके बाद दोनों के इस वीडियो को एक साथ चोड़ कर देखा जा रहा है राहूल गांधी का ये फ्लाइंग केस का वीडियो पिछले दिनों पलाना है इसके बाद जबद्स तरीके से लोगों के बीच में वारल हो रहा है इसके बाद हेमंत बिस्वा सर्मा का एक वीडियो सामने आया इसमें वहें कार से बहार निकल कर लोगों को फ्लाइंग किस करते हुए नजर आ रहे हैं इसके बाद उन्होंने अपने रोड शो का वीडियो भी शेयर किया और ट्विटर हैनल पर लिखा आज नाजार में हमारे कारेकर्टाओं के साथ आपको बताते हैं कि रहूल गान्दी के भारत चुड़ो निया यात्रा के दोरान कुछ लोग मोधी मोधी के नारे लगाते हुए नजर आए इसके बाद रहूल गान्दी ने फ्लाइंग किस करते हुए ये वीडियो शेयर किया है इसके बाद राहूल गान्दी ने फ्राइंग केस करते हुए उनका बिवादन किया जिसके बाद इस वीडियो को सोशल मीडिया पर लाखों लोगों का प्रियार मिल रहा है।